यह FCI कोलोनी है और अभी जो हम जा रहे हैं FCI कोलोनी के अंदर जा रहे हैं तो यह काफी अच्छा जगह है बर पानी के थोड़ा प्रॉब्लम है यहां पर रास्ते में पानी जमा रहता है निकलने के कहीं से जगह नहीं है शायद हाई दोस्तों मैं है आपका दोसेश के और आ आज हम FCI कोलोनी के वीडियो बना रहे हैं हमारे कुछ दोस्ते ने बोलता है FCI कोलोनी के वीडियो बना कर अप्लोड कीजिए तो इसलिए यह वीडियो बना रहे हैं तब फुलवारी शेफ गुलंबर से दानापुर की तरफ बढ़ेंगे तो थोड़ा आगे बढ़ने पर कि यह राइड रास्ता जाता है इस रास्ते को दिपाली गार्डेन रोड बोलते हैं जिसके जश्ट पोजिट मेंस मेरे डाइड साइड पर जो एक और रास्ता जा रहा तो उसको FCI रोड बोलते हैं तो अभी आप देख सकते हैं दोनों साइट पर काफी घर बना हुआ है औ कि आज मैंने वीडियो काफी दिन बाद वीडियो बनाया है क्योंकि कुछ मेरे फादर जो है वो थोड़ा हॉस्पिडल में अड्मिट है अब अंचार्ड पैरलाइज हो गया है वो तो अभी भी वो हॉस्पिडल में है तो अज टाइम निकाल कर चले आए वीडियो बनाने के मिले तो इसलिए काफी टेंशन भी है तूस्के वीडियो नहीं बना पा रहते हैं आज मेरे आवाज में भी थोड़ी नर्मि दिखती होगी कि आँवाज थोड़ी घीमी है मेरी अज इसली है योई sus ile एटरह है तो हमगे से हैं राइट से बड़ी बिल्यंग बन रहे है कि है मेरे लेफ साइट पर भी काफी अच्छा सा घर बना हुआ है और राइट सेट पर भी है बस थोड़ी दिर में अभी एफसाई कॉलोनी आ जाएगा जहां पर हम इंटर कर जाएंगे तो यह भी यह टन लिया यह टन लेके भी यह अंदर चले गया है यह अब देख सकते हैं काफी अच्छा अच्छा घर बना हुआ है पानी थोड़ा सा प्रोब्लम है यहां पर हम कुछ दिन पहले भी आएं जब सुखा था वो टैम पे भी आए थे आप देख सकते हैं राइट स अपार्टमेंट मन रहा है तो हम कुछ टैम पहले यहां पर आएं तो इस टैम सुखा था तो काफी अच्छा था वहां पर रोड काफी अच्छी थी और पानी कहीं भी करें नहीं था मतलब पूरा किलियर था और चुकि रोड तो ऐसे भी आपको दिख रहा काफी चौड़ा तो आप देख सकते हैं काफी अच्छे लग रहा है और काफी अच्छे से घर बने हुए हैं काफी बड़े-बड़े घर काफी खुबसरत खुबसरत घर बने हैं यहां पर और कुछ घर का भी वीडियो लिया है जो जैसे कुछ इस टैप के घर जो काफी खुबसरत जैसे यह गर देख लिए काफी खुबसरत डूर लगावा है इसमें और बहुत सारी लोगों की बालकुनी से भी बहुत खुबसरत है जैसे बालकुनी देखिए काफी खुबसरत ब जो कि यह रोड तो कॉंक्रीट है बट पिर भी शायद कुछ कहीं पर कुछ काउम चला उस वज़े से मट्टी उट्टी ऐसे गिरा हुआ है I think concrete है confirm नहीं बट यहां पर तो concrete का रोड बना हुआ है यह घर देखे काफी अच्छा गर लग रहा है भी तो सभी गर यहां पर आपको ऐसे ही दिखेंगें काफी खुश्रत गर देखेंगें यह भी आपको फशाई कालोनी के अंदर कही है कुछ जगह भी खाली है अभी आने मों एक साल दो साल में वो भी फूल हो जाएगा I think तो आप देखिए जैसा होता आप मतलब कमेंट कीजिए आप किस तक क्या सा वीडियो कैसा लगा तो कि मेरा मूड नहीं था एक्छली बनाने का वीडियो काफी अफसेट हैं लेकिन काफी डिले हो रहा था तो इसलिए फिर मैंने एक वीडियो बना लिया है तो प्लेज आप वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें अगर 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 आप लोग किसी को पता है यह क्या है तो बताएं प्लीज कमेंट में एक कौन सा कॉलोनी है ओके थैंक यू थैंक वेर्यमच